Hello everyone, welcome to my channel competition tips by L Kumar. आज हम करेंगे William Butler Yeats की एक famous poem sailing to Byzantium. Poem start करने से पहले हम पोइट की Biography जान लेते हैं। तो इनका पूरा नाम wbyeats था, इनका वैसे इनका नाम था William Butler Yeats. इनका बर्थ हुआ था 13 जून 1865 डबलिन आयरलैंड में और इनकी मौत हुई थी 28 जनवरी 1939 में। और इनके पेरेंट्स का नाम था जॉन बटलर ईस्ट, जो आयरिश पेंटर्स थे, और सुसैन मैरी इनकी माताजी का नाम था। ऑक्यूपेशंस था इनका आयरिश पोइट थे ये, ड्रामेटिक और मिस्टिक थे। इनको फेमस अवार्ड मिला हुआ है लिटरेचर्स का नोबेल प्राइज़ इन लिटरेचर 1923 में। अब इनके कुछ हम इम्पोर्टेंट पॉइंट जान लेते हैं पोइट्स के। इन्होंने और अर्नेस्ट राइस ने मिल के को फाउंडर थी ये दोनों मिलके राइमर क्लब्स का। 1890 में इन्होंने ये को फाउंडर रहे इसके राइमर क्लब के। और ये ही become a member of paranormal research organisations the ghost club, यानी गोस्ट क्लब के भी मेन थी। इन 1889 में ये मॉडगन से मिले जो उस टाइम 23 की थी। इन्होंने काफ़ी बार उनको प्रपोज़ किया, लेकिन हर बार उन्होंने इसको रिजेक्ट कर दिया। wbyeats इतने इनके पीछे पागल थे कि इन्होंने एक अपनी एक लड़की को लिए अपनी बेटी बनाई, जैसे मैकब्रिज मैकब्राइड थी, वो उन्होंने wbyeats ने उसको भी प्रपोज़ किया, उसने भी इन्हें रिजेक्ट कर दिया। तो यानी कि मॉडगोन ने और उनके अडॉप्टेड डॉटर मैकब्रिज ने भी नहीं इनको एक्सेप्ट करा इनके प्रपोजल्स को। फिर इन्होंने लेडी ग्रेगरी मार्टिन और अदर राइटर जिसमें थे जी एम सिंजी, सिंजी, सीन ओकैशी एंड पैड्रिक कॉलम, इन, इन सब ने मिलके आयरिश लिटरेरी रिवाइवल्स का स्टैब्लिश करा। फिर 1899 में इन्होंने lady Gregory, Edward Martin and George Moore के साथ आयरिश लिटरेरी थिएटर्स भी करा। और साथ ही साथ इन्होंने the Irish national theatre society भी करी। काफ़ी सारे इन्होंने आयरिश जो आयरन की आयरिश की सोसाइटीज़, इनके थिएटर्स, इनके लिटरेचर्स को बनाने में काफ़ी इनका योगदान है। और ये पहले आयरिश सीनेट रहे 1922 में और ये दोबारा रीअपॉइंट हुए 1925 में। इनकी एपिटेप यानी कि इनकी जो कब्र है उस पर क्या लिखा हुआ, उनकी लास्ट लाइन लिखी हुई है उनकी पोएम अंडर बेन बेलबन की, और वो लाइनें हैं cast a cold eye on life on death horseman pass by. ये इनके एपिटेप पे फेमस लाइनें लिखी इनकी पोएम कौन सी, अंडर बेन बल्बन की।
उनकी मेजर वर्क हैं ईस्टर्स 1916 में लिखी गई थी, the tower, the winding stair, a prayer for my daughter, when we are old, the lake isle Innisfree, the countess Kathleen, the fisherman और भी कई सारी। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं पोएम sailingtobyzentium. ये जो पोएम है वो एक आदमी की स्टोरी है जो अपनी कंट्री को छोड़कर Byzantium जा रहा है ताकि वह जान सके कैसे मौत पर विजय पाई जा सकती है, कैसे मौत को जीता जा सकता है। Byzantium एक रिलीजियस प्लेस है, जैसे हमारे यहाँ पर हम तीर्थ यात्रा के लिए जाते हैं, बनारस हो गया है, ये इस तरीके का ही एक शहर है। ये रियलिस्टिक थे लेकिन Byzantium एक रियलिस्टिक नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और इस टाइम जब ये पोएम लिखी गई थी तो पोइट की स्ट्रेटजी या उसका क्या वो सोचता है वो उसकी एज के ऊपर डिपेंड करता है। तो इस टाइम जो ये थे 1926 में थी ये, और ये उस टाइम ये 60 से 61 के बीच में इनकी एज हो गई थी। और ये जो पोएम है उनकी जो पहली बार पब्लिश हुई थी 1928 में उनके कलेक्शन टावर में, और ये फोर स्टैंजा की है, ऑक्टाराइमा में लिखी गई है और हर में आठ लाइनें इसमें दी गई हैं जो आइम्बिक पेंटामीटर में है। और ये इसमें एक मेटाफोर यूज़ किया गया, यानी Byzantium जब जा रहे हैं ये एक स्पिरिचुअल जर्नी इसको दिखा रहा है। तो, तो चलिए अब लाइन बाय लाइन इसको एक्सप्लेन करते हैं। That is no country for old man. यहाँ पोइट कह रहा है, यहाँ पे उस एक व्यक्ति को रिप्रेजेंट करते हुए कह रहा है कि वह देश बूढ़े लोगों के लिए नहीं है, उनके रहने के लिए नहीं है, यानी कि यहाँ पर बूढ़े लोगों के लिए कोई जगह नहीं है। The young is one another's arm, और वो क्या कह रहा है कि जो यंग है, जो यंग जनरेशन है, युवा नौजवान है, एक दूसरे की बाहों में पड़े हैं, एक दूसरे की बाहों में लेटे हुए हैं, उन्हें किसी से कोई फ़र्क नहीं। बर्ड्स इन द ट्री, और जो बर्ड्स हैं यानी कि जो चिड़ियाएँ हैं वो पेड़ों पर बैठे हुए हैं या पक्षी पेड़ों पर बैठे हुए हैं, वो मरती हुई जनरेशन उनके गानों को, अब ये जो पेड़ पर बैठे हुए, यहाँ पे क्या गया है, पेड़ पे बैठे हुए हैं वो पक्षी, वो क्या कर रहे हैं, those dying generation at their song. तो यहाँ पर उन्हें क्या कहा है, पोइट ने कहा है कि ये जो जनरेशन है, यंग जनरेशन जो एक दूसरे की बाहों में है, वो उन बर्ड्स के जो पेड़ों पर बैठे हुए हैं उनका गाना सुन रही है, यानी कि उसे कहा है डाइंग जनरेशन, मरती हुई जनरेशन, मरती हुई पीढ़ी जो उनको गानों को ध्यान से सुन रही, किनके, जो पेड़ पर बैठे हुए पक्षी हैं उनके गानों को सुन रही है ध्यान से।
अब आगे पोइट बोलता है the salmon falls the mackerel crowded sea. जो सैलमन है और मैक्रल है ये दोनों एक तरीके की फ़िश होती हैं, क्योंकि वहाँ पर जहाँ के ये हैं वहाँ पे ये फ़िश होती। तो ये कह रहे हैं कि जो सैलमन फ़िश है उससे पूरे जो वाटरफॉल्स हैं, जो पूरे ताल जहाँ पर ये मिलती है वो पूरे भरे हुए हैं, और जो मैक्रल है वो भी उससे पूरे समुंदर भरे हुए हैं, यानी कि इतनी ज़्यादा मछलियाँ हो गई हैं। ये पोइट यहाँ पे बता रहा है। फिश, फ्लैश और fowl command all summer long, यानी कि फिश तो होगी मछली, फ्लैश को हम या तो इंसान या जानवर कह सकते हैं, और, और या फाउल को कह रहे हैं पक्षी। मछली, इंसान या जानवर या पक्षी हो, यानी सारे हों, सारे जानवर, जंतु, पक्षी हों, सभी समर के मौसम को एंजॉय कर रहे हैं। इस मौसम को सब एंजॉय कर रहे हैं, अपने में मज़े ले रहे हैं। काफ़ी लंबा समर है। Whatever is begotten born and die, तो जो वो फिर ये पोइट कह रहा है कि बिगोटन का मतलब होता है पैदा हुआ, और बोर्न मतलब जन्म, और डाई मतलब मरना। तो वहाँ पर पोइट कह रहा है कि इनका काम है सिर्फ बच्चे पैदा करना, और जो जन्म लेता है मरना भी है। इसका मतलब है कि लाइफ लिमिटेड हो गई, यानी कि पैदा हो रहे हैं और जन्म ले रहे हैं और कुछ कर नहीं रहे हैं, एक दूसरे के बाहों में पड़े हुए हैं, पक्षियों के गाने को सुन रहे हैं और फिर मर जाते हैं। यानी कि एक लाइफ को लिमिटेड कर दिया है, इनके लाइफ में कोई भी ए, सिर्फ प्यार और लस्ट के अलावा कुछ नहीं है। Caught in the sensual music all neglect, तो जो कॉट है वो उसका मतलब होता है पकड़ना। अब क्या पकड़ लिया है पोइट बता रहा है यहाँ पर, सारे यंग जो है ना, यंग जनरेशन जो है एक प्रकार के सेंसुअल म्यूजिक, सेंसुअल म्यूजिक होता है कामुक म्यूजिक, यानी कि इसमें कामुकता ही दिखाई गई है। सारे जो जनरेशन है वो एक सेंसुअल म्यूजिक, कामुक म्यूजिक में फंसे हुए हैं, इसके कारण वो सोच भी नहीं पा रहे हैं। यानी कि दिमाग की जो बातें होती हैं, इंटेलेक्चुअल जो बातें होती हैं, वैसी कोई बात है ही नहीं, सिर्फ सब जगह सेंसुअल्स और लव और लस्ट ही है, कुछ दिमाग की बातें नहीं हुई। आगे एक पोइट कहता है कि मोन्यूमेंट ऑफ अनएजिंग इंटेलेक्ट, तो यहाँ पर पोइट बता रहा है कि वह उन सारी चीज़ों को नेगलेक्ट करते हैं जिन पर टाइम का कोई अफेक्ट या कोई उन पर प्रभाव नहीं पड़ता है। जो इंटेलेक्चुअल हैं वो उस मोनूमेंट्स को अनदेखा कर देते हैं जिसकी कोई एज नहीं होती, एजलेस परमानेंट है।
जो कभी मरेंगे नहीं। यानी कि जो मोन्यूमेंट है वो उससे मोन्यूमेंट्स होते हैं, उनसे हम सीख सकते हैं, उनसे हम जान सकते हैं, ठीक है। और उस पर एज का भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि वो कई पीढ़ियों से, कई जनरेशन्स को वो हमारे हिस्ट्रीज़ के बारे में बताती है, हमारे इतिहास के बारे में बताती है। लेकिन जो ये जंग, जो यंग जनरेशन है इस कंट्री की, वो तो सिर्फ प्यार में पड़ी हुई है, पक्षियों के गाने सुन रही है, सेंसुअल म्यूजिक में अपने आप को जकड़े हुए है और ये सारे काम कर रही है। वो मोन्यूमेंट्स पे ध्यान नहीं दे रही, उन जो हमारा जो हिस्ट्री है, हमारा जो आर्ट्स है, हमारे जो वैल्यूज़ हैं, उन पर ध्यान नहीं दे रही। पोइट ये कहना चाहता है पहले पैराग्राफ में। अब नेक्स्ट पैराग्राफ में पोइट कहता है कि an aged man is but a paltry things, एक बूढ़ा इंसान यहाँ यूजलेस है, किसी को उसकी ज़रूरत नहीं है, परवाह नहीं है। यानी कि सब अपने में यंग जनरेशन तो अपनी बाहों में पड़े हुए हैं, तो यहाँ पर जो बूढ़ा इंसान है वो यूजलेस हो चुका है, किसी को उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। A tattered coat upon a tattered coat upon a stick useless. जैसे अब पोइट किससे कंपेयर कर रहा है, मानी किस तरीके से वो यूजलेस हैं वो बताने की कोशिश कर रहा है, क्या इसमें यूज़ कर रहा है, तो वो कहता है कि जैसे एक फटा पुराना कोट लकड़ी की खूंटी पर टंगा हो, उतना ही यूजलेस है एक बूढ़ा आदमी इस नई जनरेशन के लिए। यानी कि बूढ़े आदमी को कंपेयर कर रहा है एक फटे पुराने कोट से जो एक खूंटी पर टंगा हुआ है, उसको कह रहा है कि इतना, मतलब उसको कोई फटे पुराने कोट को कोई देखता नहीं, वैसे ही इन एक बूढ़े आदमी को भी यहाँ पर कोई नहीं देखता। फिर आगे कहता है कि soul soul sorry soul claps soul clap its hands and singing and louder sing. तो जो सोल होती है, जो आत्मा होती है, तो अब यहाँ पर वो क्या कह रहा है कि जब जब तक उसकी आत्मा न बजाए, ताली न बजाए, क्या ना बजाए, जब तक उसकी आत्मा क्लैप्स मतलब ताली न बजाए और गाना न गाए, तब तक करे, तब तक तब तक ना करे जब तक नई जनरेशन से मिल न जाए। यानी कि वो कह रहा है कि इतना वो हो गया है कि अब उसकी आत्मा को ताली बजानी पड़ेगी, गाना गाना पड़ेगा और इस नई जनरेशन्स में मिलना पड़ेगा, लाउडर गाना गाना पड़ेगा। For every tattered tatter in his mortal dress. फिर वो कहता है कि जब तक उसके शरीर का हर टुकड़ा, पार्ट या कतरा, हर पार्ट का एक एक हिस्सा एक कतरा न गाए इतनी ज़ोर से, तब तक उसे क्लैप कर और गाना होगा जब उसे यह न पता हो कि क्या गाना गाना है उसके लिए। यानी कि गाना गाना है उनके बस उनके ये, इसका मतलब ये हो गया कि यंग जनरेशन्स में खोना पड़ेगा, तो तुम्हें चाहे उनकी बातें, उनकी जो एक्टिविटी है वो समझ आए ना आए, तुम्हें बस गाना गाना पड़ेगा। इस तरीके से वो तुम्हें बना देना चाहते हैं एक ओल्ड मैन को।
फिर आगे वो कहता है कि nor is there singing school but studying. तो ये कह रहा है कि आत्मा को यह बात सिखाई नहीं जा सकती कि कैसे <clears throat> गाया जा सकता है, उसके लिए स्कूल नहीं है। वहाँ पर तो कोई स्कूल तो है ही नहीं कि भाई आत्मा को कोई सिखाने का कोई स्कूल हो। तो आत्मा तो जो अंदर होगा वही आदमी, व्यक्ति अपना बाहर इस्टेब्लिश करेगा। तो इसलिए इसने कहा कि ये आत्मा कोई बात तो ये बात सिखाई नहीं जा सकती कि कैसे गाया जा सकता है, उसके लिए कोई स्कूल भी नहीं है। बल्कि अब फिर यहाँ पे क्या कहता है, monuments of its own magnificence and therefore I have sailed the sea and came to the holy city of Byzantium. तो यहाँ पर वो कहता है कि जो आत्मा वाली जो बात थी तो वो उसमें वो कह रहा था कि यहाँ जो चीज़, अ, यंग जनरेशन को करनी चाहिए वो पोइट ओल्ड मैन को करने को कह रहा है। यानी कि जो यंग जनरेशन को सीखनी थी आत्मा, आत्मा को पहले से हम छोटे बच्चे होते हैं वो आत्मा ही तो होते हैं एक तरीके से, उनको हम ट्रेनिंग देते हैं अपने आर्ट्स, अपने कल्चर्स की, अपने एक अच्छा सिटीज़न बनाने की। तो वो चीज़ अब मुझे करने को कही जा रही है कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ। अब वो कह रहे हैं कि तुम हमारी तरह ढल जाओ, जो एक इम्पॉसिबल थिंक होती है, अ, थिंक हो जाती है, क्योंकि वो तो इतनी एज हो गई है उसकी आत्मा की, अब वो नहीं सीख सकता। तो अब वो कहता है कि, अ, monument of its own magnificence की कहता है कि बल्कि वह स्वयं पढ़कर लिखते, इसकी मोन्यूमेंट की भव्यता की प्रशंसा करे, स्टडी करे। मतलब वो तो कह रहा है तुम्हें तो ये जो मोन्यूमेंट्स है ना, इनकी जो अपनी मैग्निफिशेंस है, इनका जो आकर्षक है, उनकी भव्यता है, उनकी प्रशंसा करनी चाहिए, उनको स्टडी करना चाहिए। सो तुम तो मेरे पीछे पड़ गए, तुम्हें करना चाहिए मोन्यूमेंट्स की। And therefore I have sailed the seas and came to the holy city of Byzantium. तो इसीलिए मैंने इन समुद्रों को पार किया, इस सी को पार किया है और मैं इस Byzantium के धार्मिक शहर में आ गया हूँ। तो वो बता रहा है कि वो क्यों आया है, कि वो बिल्कुल यंग जनरेशन जो है उनकी बिहेव से, उनके एटीट्यूड से, उनकी जो वर्किंग कंडीशंस हैं, जो, अ, वो लस्ट में और जो सेंसुअल म्यूज़िक में फंसे हुए हैं और वो अपने मोनूमेंट्स को कुछ नहीं, अ, समझ रहे हैं, उनको ऑब्जर्व नहीं कर रहे हैं, उनको अप्रेज नहीं कर रहे। तो इस वजह से वो यहाँ पर आ गया है, अ, समुद्रों को पार करके। अगले में वो, अ, रिलीजियस बातें करता है। O sages standing in God's holy fire. ओ संतों, संत कह रहा है या संन्यासी कह सकता है, ओ संतों या संन्यासी जो भगवान की होली फायर, पवित्र आग में खड़े हैं। कौन खड़े हैं? संत या संन्यासी। और गॉड होली फायर मानी भगवान की पवित्र आग में। As in the gold मोज़ेक ऑफ ए वॉल, जैसे किसी दीवार पर गोल्ड की मोज़ेक पर बनी कोई इमेज लग रही हो। अब यहाँ पर गोल्ड, तो जब वो जो संत या संन्यासी आग के पास खड़े हैं तो जब हम देखते हैं कि, अ, अंधेरे में आग चलती है तो हम, हम दूर से देखते हैं कि लोग खड़े होते हैं तो वो गोल्डन तरीके के लगते हैं, गोल्डन। तो उसी को देखकर ये कह रहा है कि तो आपको देखकर ऐसे लग रहा है जैसे कि आप गोल्ड मोज़ेक पर बनी कोई एक इमेज हो, एक कोई तस्वीर जैसे लग रहे हो। Came from the holy fire, came from the holy fire paran, पैर, पैरन इन ए जायरे। तो जायरे तो होता है चक्र, ठीक है, जायर, सॉरी जायर होता है चक्र, जो, अ, अ, came from the holy fire burn in a gyre. तो यहाँ पर वो जो पोइट कह रहा है कि उस होली फायर से बाहर आओ, जो आपने पवित्र आग जला रखी है उससे आप बाहर आओ, बाहर निकलो, नीचे आओ या उतर कर आओ, यानी कि बाहर निकलने को कह रहा है। और जो मेरी सोल को है ना, अब वो क्या कह रहा है, जो चक्र, आग का जो चक्कर है उसको बाहर, उससे बाहर निकलने को वो कह रहा है। किस लिए कह रहा है? And be the singing masters of my soul, और जो मेरी सोल है, जो मेरी आत्मा है, उसे गाना सिखा दो, उसे सिंगिंग में मास्टर बना दो, यानी कि मैं इतना अच्छा अपने भगवान की स्तुति कर सकूँ, उसके, उसके लिए मैं पूजा में गीत गा सकूँ, वो मुझे सिखा दो। आप इस होली फायर से बाहर निकलो और मुझे ये सिखाओ। Consume my heart away sick with desire, मेरे, मेरा ये जो दिल है, दिल क्या होता है, मोटल है, यानी कि ये जो मेरा दिल है मोटल है, उसे समाप्त कर दो, उसे मतलब वो कह रहा है कि उसे कंज्यूम कर दो, दूर ले जाओ। मेरा दिल मोटल है और ये दुनियादारी में फंसा हुआ है, तो इसको आप कंज्यूम कर दो, इसे दूर कर दो इन चीज़ों से। And fasten to a dying animal, जो अपनी इच्छा से परेशान है। कौन इच्छा से परेशान है? बीमा, दिल को कह रहा है वो अपनी इच्छा से परेशान, बीमार है और उसका बहुत बुरा हाल हो चुका है। और जो एक मरते हुए एनिमल से परेशान या फंस चुका है, वो एनिमल है बूढ़े आदमी का शरीर। यानी कि वो कहता है कि वो बहुत परेशान रहता है, बूढ़ा हो गया तो बीमार रहता है, उसका बुरा हाल हो चुका है और वो एक तरीके से परेशान हो चुका है इस शरीर से। तो उस, उस पहले तो अपने दिल को और फिर उस, उस जो शरीर को वो दूर करने को कहता है। फिर आगे पोइट कहता है कि it knows not what it is and gather me Into the artifice of eternity. तो वो यहाँ पर कहता है कि और वो खुद को नहीं पहचान पा रहा है। अब इट नो नॉट व्हाट, वो खुद को नहीं पहचान पा रहा है कि वह क्या है, व्हाट इट इज़, क्या है, क्या चीज़ है। मुझे समेट लो, गैदर मी मतलब मुझे समेट लो और साथ ले चलो इस दुनिया में जो कभी ख़त्म नहीं होगी। यानी कि वो कह रहा है मैं यहाँ से जाना चाहता हूँ, मैं खुद को नहीं पहचान पा रहा हूँ कि मैं क्या हूँ, क्या चीज़ हूँ, मुझे समेट लो और मुझे साथ ले चलो इस दुनिया से जो कभी ख़त्म नहीं होगी। यानी कि एक तरीके से ऐसी दुनिया जहाँ पर जन्म मरण और ये सब चीज़ ख़त्म हो जाए उस दुनिया में। Into the artif-, into the artifice of eternity, यानी कि मुझे एक आर्ट के ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर दो, उसमें ट्रांसफ़र कर दो जो कभी ख़त्म ना हो। यानी कि अब वो बता रहा था ना कि कौन सी दुनिया से होगी, आर्ट की दुनिया। एक मतलब, अ, आपको आर्ट की चीज़ में, एक क्लश में, यानी कि एक पिक्चर्स में, जैसे मोनालिसा की पिक्चर्स हैं या कोई, अ, केव्स के अंदर जो पेंटिंग वो आर्ट से रिलेटेड है, वो ख़त्म नहीं होती है। वो कन्वर्ट, तो कह रहा है कि मुझे उन आर्ट के ऐसे ऑब्जेक्ट में, कोई भी ऑब्जेक्ट में मुझे कन्वर्ट कर दो जो कभी ख़त्म ना हो। और मैं, अ, तो वो अभी पिछली लाइन में कह ही रहा था कि मैं खुद को नहीं पहचाना पा, पा रहा हूँ, मेरा, मेरे दिल जो है वो उसको कंज्यूम कर लो। तो ये सारी चीज़ें क्या कह रहा है, वो कहता है कि किस में कन्वर्ट कर दो, आर्ट में। आर्टिफाइस जो था, आर्टिफिस जो था मतलब आर्ट्स में। और जो एटर्निटी होता है अनंत काल, जो अनंत काल के लिए मुझे ऐसी, अ, ऑब्जेक्ट में ट्रांसफ़र कर दो। नेक्स्ट पैराग्राफ, पैराग्राफ 4 आ गए हैं। Once out of nature I shall never take, एक बार मैं इस नेचर, नेचर्स का मतलब यहाँ पे शरीर को कह रहा है, एक बार मैं इस, अ, नेचर या शरीर से बाहर निकल गया, आई शैल नेवर टेक, मैं वापस उस शरीर में या किसी दूसरे के शरीर में नहीं बदलूंगा। यानी ये एक बार मैं निकल गया ना तो मैं वापस अपने में भी और किसी दूसरे के शरीर में नहीं जाऊंगा। My bodily form from any nature's things, फिर वो कहता है कि हमेशा उसी शेप पे रहूँगा मैं, उस जो मुझे, अ, यानी कि आर्ट्स जो था मैं उसी शेप में रहूँगा, कभी वापस नहीं आऊँगा। पोइट यहाँ सारी चीज़ों से रिलेशंस को तोड़ देना चाहता है, ठीक है, वो बिल्कुल ही उस चीज़ों से तोड़ देना चाहता है कि वो, अ, अ, एक परम, वो कह रहा है कि मुझे तो परमानेंट चीज़ मिल जाएगी ना, मुझे तो इस शरीर से बाहर निकल के मैं जब कन्वर्ट हो जाऊंगा तो मैं वापस नहीं आऊँगा, और वो सारे रिलेशन जब टूट जाएंगे। But such a form as a Grecian goldsmith make, but लेकिन जहाँ पे कहता है कि एक ऐ, ए, लेकिन एक ऐसा शेप, एक ऐसी आकृति जिसे किसी ग्रीक के गोल्ड स्मिथ, गोल्ड स्मिथ जो होते हैं सुनार ने बनाया हो, मैं एक ऐसे, अ, ग्रीशियंस के गोल्ड स्मिथ की जो शेप दी है ग्रीशियंस ने, वो ने, वो मैं बनना चाहता हूँ। एक जो शेप, कैसी शेप बताइए वो अगले बनाएगा, of hammered gold and gold enamelling. तो जो हैमर होता है हथौड़े से पीट पीट कर उस पर सोने की एक परत चढ़ी हुई होती है वैसे, यानी कि मुझे सोने में कन्वर्ट कर दो, वो कह रहे हैं कि मुझे एक ऐसे एक आर्ट में जिसमें, अ, जो ग्रीशियन गोल्ड स्मिथ है उसने हथौड़े से पीट पीट कर, अ, गोल्ड की एनेबलिंग करी है, उस पर ऊपर, अ, चढ़ाई है, तो वो, वो मुझे उस सोने में कन्वर्ट कर दो। अब वो किस सोने में कन्वर्ट कर रहा है वो आगे लाइन में बताएगा। अ, to keep a drowsy emperor, जो ड्राउजी एम्परर है, awake, to keep a drowsy emperor awake. तो ड्राउजी क्या होता है? ड्राउजी होता है थोड़ा थोड़ा, अ, जगना, इस तरीके से नींद में, नींद में। तो वो कहता है कि जो एक राजा को जगाए रखे नींद से, यानी कि नींद से उसको जगाए रखे उस तरीके का। अब वो क्या तरीका है कि गोल्ड जो कह रहा था ना मुझे गोल्ड में कन्वर्ट कर दो और वो राजा को जगाए रखे, तो वो क्या, और set upon a golden bough to sing, जो, अ, गोल्डन बाउट टू सिंग था। तो वो कह रहा है कि या मुझे एक सोने की चिड़िया बना दो। तो अभी वो कह रहा था ना कि वो गोल्ड स्मिथ हथौड़े से पीट पीट कर मुझे सोन, एक सोने की परत चढ़ा दे, तो वो एक चिड़िया बनना चाहता था, तो मुझे एक सोने की चिड़िया बना दो जो सोने की, अ, यानी कि वो जो कहाँ बैठी है, सोने की, अ, ब्रांच टहनी पर बैठी गाना कर, यानी वो चिड़िया भी सोने की, उसकी जो ब्रांच है वो भी सोने की होगी, यानी कि वो, वो उस पर बैठी होगी सोने की पे। अब आगे क्या कहता है वो क्या, अब वो एक सोने की चिड़िया है और वो सोने की ब्रांच पर बैठी, वो क्या करेगी, to lords and ladies of Byzantium, जो बाइजेंटियम्स के जो लॉर्ड्स होंगे और जो लेडीज़ होंगी उनके लिए गाना गाए सुनाए भी, उनको गाना गा गा कर सुनाएगी वो गोल्डन पक्षी गोल्डन ब्रांच पे बैठी हुई। ऑफ what is past और पासिंग और टू कम, और वो जो, अ, Byzantium के लॉर्ड्स और लेडीज़ को जो गाना सुनाएगी वो किस तरीके के होंगे, उनकी थीम क्या होंगी, वह गाना किसके बारे में होगा, वो होगा पास्ट के बारे में, प्रेजेंट के बारे में, फ्यूचर के बारे में, जिसे यंग जनरेशन नेगलेक्ट कर दे, कर, कर दे या कर रही है। यानी कि वो कह रहा है कि मुझे ए-, एक ऐसी सोने की चिड़िया में कन्वर्ट कर दो जिसे किसी ग्री-, ग्रीशियन गोल्ड स्मिथ ने अपने हथौड़ों से मार मार कर मुझे सोने की परत में कन्वर्ट करा है, और मैं एक ऐसी चिड़िया बन जाऊं जो सोने की डाल पे बैठी हुई, जो Byzantium के लॉर्ड और लेडीज़ को वो गाना सुनाए। कैसा गाना होगा, उनके पूर्व का, और वर्तमान का और भविष्य का। मतलब वो चाहता है कि जो यंग जनरेशन है वो उसे, वो यानी कि जब वो गोल्डन चिड़िया बन जाएगा तो एक मोनूमेंट जैसा हो जाएगा, मोन्यूमेंट हो जाएगा, तो वो गाए और वो अपनी बातें, अपने, अपने देश का इतिहास बताए और उनमें राष्ट्रवाद, अपने देश के प्रति प्रेम जगाए और वो जो लस्ट में, जो सेंसुअल म्यूजिक में जो फंस चुके हैं उनको उससे बाहर निकाल के अपने देश का भविष्य बनाने में मदद करे, उनको उनमें जागृति लाए। ये पोइट का मानना था, इसलिए वो एक गोल्डन बर्ड बनना चाहता था। तो ये थी wbyeats की एक फेमस पोएम sailingtobyzentium। मैं इसके क्वेश्चन आंसर अगले वीडियो में आपके लिए लाऊंगा। तब तक के लिए हैव ए नाइस डे।